नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमारे सामने है वो ये कि क्या उन सभी मैटर्स में जहां पर डेथ पेनल्टी का प्रोविजन दिया है वहां पर डेथ पेनल्टी देना जरूरी है? जैसे 302 का एग्जांपल लेते हैं, वहां पर लाइफ इंप्रिजनमेंट भी दिया हुआ है और डेथ पेनल्टी भी दिया हुआ है। तो जज के पास ऑप्शन है कि वो लाइफ इंप्रिजनमेंट भी दे सकता है या डेथ पेनल्टी दे सकता है, लेकिन वो डेथ पेनल्टी ही दे, क्या इसके लिए कोई स्पेशल सर्कमस्टांसेस होते हैं? जी हाँ, इस कॉन्टेक्स्ट में हमारे पास दो लैंडमार्क जजमेंट हैं ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के, जो कि इस बारे में बात करते हैं कि कौन कौन से ऐसे मैटर्स हैं जिसमें कि डेथ पेनल्टी दी जाना चाहिए। पहला साइटेशन है हमारे पास Bachan Singh versus state of Punjab, और दूसरा केस है जो है वो है Machhi Singh versus state of Punjab. दोनों ही स्टेट ऑफ पंजाब के हैं और इन दोनों ही केसेस में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यह डिस्कस किया कि rarest of the rare case में ही डेथ पेनल्टी दी जाना चाहिए। अब ऐसे कौन कौन से सर्कमस्टांसेस हैं जो एग्रीवेटिंग सर्कमस्टांसेस होते हैं जिसकी वजह से डेथ पेनल्टी दी जाना चाहिए, तो चलिए उन सभी को एक एक करके देख लेते हैं। सबसे पहला सर्कमस्टांस जो है वो हमारे पास वो ये कहता है कि अगर मर्डर एक्सट्रीमली ब्रूटल मैनर में किया गया है तो वहां पर डेथ पेनल्टी दी जाना चाहिए। इसके अलावा अगर मर्डर किसी शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब्स के मेंबर का किया गया है जिसकी वजह से कोई भी सोशल एक रैथ अराइज हुआ था, तो उसमें भी डेथ पेनल्टी दी जा सकती है। मान लीजिए कोई मैटर ब्राइड की बर्निंग का है या डॉरी डेथ का मैटर है, उसमें डेथ पेनल्टी दी जाना चाहिए। या कोई पर्सन डोमिनेटिंग पोजीशन में था और अपनी इस डोमिनेटिंग या ट्रस्ट की पोजीशन को इस्तेमाल करके सामने वाले पर्सन का उसने डेथ कॉज कर दिया, यानी कि कोई पर्सन उस पर विश्वास कर रहा था और जिस पर वो विश्वास कर रहा था और उसकी डोमिनेटिंग पोजीशन थी, उसकी वजह से उस पोजीशन को यूज करके उसने डेथ कॉज कर दी, तो ये भी एक ऐसा केस है जो कि डेथ पेनल्टी देने योग्य है। इसके अलावा मान लीजिए कोई आदमी अपनी मदरलैंड के साथ बिट्रेयल करता है, गद्दारी करता है, राष्ट्र के साथ गद्दारी करता है, तो ये भी डेथ पेनल्टी का एक पर्टिकुलर केस है। इसके अलावा मान लीजिए जो विक्टिम है जिनको मारा गया है, अगर वो कोई बच्चा था, एक इनोसेंट बच्चा था, कोई विमेन थी जो कि हेल्पलेस थी, कोई ऐसा पर्सन था वो ओल्ड था, इन्फर्म था, या कोई ऐसा पर्सन था जो कि पब्लिक फिगर का था और आमतौर पर कम्युनिटी के लोग उसको बहुत प्यार करते थे, उसको रिस्पेक्ट देते थे और वो एक इमिनेंट नेचर का, एक इमिनेंट पर्सनालिटी था, ऐसे पर्सन की अगर डेथ कॉज कर दी जाती है तो ऐसे पर्सन की डेथ कॉज करने के लिए भी डेथ पेनल्टी दी जा सकती है। अब ये तो वो सर्कमस्टेंसेस मैंने आपको बताया जहां पर कि मैटर्स रेयर टू रेयर में आते हैं, डेथ पेनल्टी दी जा सकती है। इसमें एक मैटर और शामिल होता है जो कि ऑनर किलिंग का है। ऑनर किलिंग आप लोग जानते हैं कि जब लोग, अक्सर आपने विलेजेस में देखा होगा कि लोग अपने ऑनर के लिए बच्चों को मार देते हैं, जैसे कोई लव मैरिज कर लेते हैं या अदरवाइज बच्चियां घर से भाग जाती हैं और वो लव मैरिज कर लेते हैं, तो जब वो लोग पकड़े जाते हैं तो उनमें से जो परिवार के लोग होते हैं अपनी ऑनर की वजह से, अपनी डिग्निटी की वजह से कि हमारी समाज में बेइज्जती हुई है, तो वो उन लोगों को मार देते हैं। तो ऐसे केसेस भी रेयरेस्ट ऑफ the rare में आते हैं और डेथ पेनल्टी के लिए लायबल हो सकते हैं। तो ये तो वो एग्रीवेटिंग सर्कमस्टांसेस थे जिसमें कि डेथ पेनल्टी कॉज की जा सकती है। लेकिन इसके अलावा कोई ऐसे सर्कमस्टांसेस भी हैं जिसमें कि डेथ पेनल्टी ना दी जाए। उसके लिए हमको देखना होता है कि कहीं पर ऐसा तो नहीं है कि जिस पर्सन ने डेथ कॉज की है वो एक्सट्रीमली मेंटल या इमोशनल डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से डिस्टर्ब था, उसके इन्फ्लुएंस में था। अगर कोई पर्सन मेंटल या इमोशनल डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से इन्फ्लुएंस्ड है और उस डिस्ट्रीब्यूशन में ही वो ऑफेंस कमिट कर रहा है, डेथ कॉज कर रहा है, तो ऐसे पर्सन को आमतौर पर डेथ पेनल्टी नहीं दी जानी चाहिए। अगर अक्यूज पर्सन यंग है या वो ओल्ड एज का है तो ऐसे को भी डेथ पेनल्टी नहीं दी जानी चाहिए। इसके अलावा मान लीजिए कोई अक्यूज पर्सन इस तरह का है जिसने कि मर्डर कमिट किया है या किसी की डेथ कॉज की है और चांसेस इस बात के हैं कि वो समाज के लिए खतरा नहीं है, समाज के लिए कोई भी वायलेंस क्रिएट नहीं करेगा भविष्य में, तो ऐसे पर्सन को भी डेथ पेनल्टी नहीं दी जाना चाहिए। इसके अलावा अगर इस बात की संभावना है, इस बात की प्रोबेबिलिटी है कि वो पर्सन रिफॉर्म हो जाएगा, उस पर्सन को हम समाज में अगर हम उसकी फ्यूचर में लाइफ इंप्रिजनमेंट अगर कम्यूट कर देते हैं तो क्या हम उसे समाज में दोबारा से रिस्थापित कर सकते हैं, क्या उसको दोबारा से रीएस्टैब्लिश कर सकते हैं, रिहेबिलिटेट कर सकते हैं? तो ये भी एक अच्छा ग्राउंड हो सकता है डेथ पेनल्टी ना देने का। इसके अलावा अगर मान लीजिए सर्कमस्टांस ऐसे थे जो ये इस बात को इंडिकेट करते हैं कि जिस समय पर ये ऑफेंस कमिट हुआ है एक्यूज पर्सन मॉरली जस्टिफाइड था उस ऑफेंस को कमिट करने के लिए। कई कई बार कुछ ऐसे एटेन्यूएटिंग सर्कमस्टांस होते हैं, कंपेलिंग सर्कमस्टांसेस होते हैं जिसमें वो एक्यूज पर्सन उन परिस्थितियों के हिसाब से कंपेल हो जाता है उस ऑफेंस को कमिट करने के लिए, लेकिन क्योंकि उसने ऑफेंस कमिट किया है तो सजा तो देनी पड़ेगी, लेकिन सर्कमस्टांसेस कंपेलिंग थे, मजबूरी की वजह से ऐसा करना पड़ गया, तो इस सिचुएशन में भी कोर्ट आमतौर पर डेथ पेनल्टी नहीं देती है, लाइफ इंप्रिजनमेंट या जो भी दिया है ऑफेंस उसके रिलेशन में दे सकते हैं। इसके अलावा कई बार ऐसा भी होता है कि कोई पर्सन सामने वाले व्यक्ति के डोमिनेशन में है, उसके ड्यूरेस में है और उसके इन्फ्लुएंस की वजह से वो मर्डर कमिट कर देता है या कोई ऐसा ऑफेंस, जैसे कि मैंने आपको शुरू में लिस्ट में बताए थे कि ये सर्टेन चेकलिस्ट हैं जिनमें कि डेथ पेनल्टी दी जा सकती है, तो वो वाले ऑफेंस कमिट कर देता है किसी के ड्यूरेस में या किसी के डिनोमिनेशन, किसी के डोमिनेशन में या इन्फ्लुएंस में, तो ऐसे पर्सन को भी डेथ पेनल्टी नहीं दी जानी चाहिए। इसके अलावा अगर मान लीजिए ये प्रूव कर दिया जाता है एक्यूज पर्सन के द्वारा कि वो मेंटली डिफेक्टिव सिचुएशन में था जिसकी वजह से वो प्रॉपरली उस क्रिमिनलिटी को अप्रिशिएट नहीं कर पा रहा था, तो भी हम उसे डेथ पेनल्टी नहीं देंगे। आप कहेंगे सर क्या आप इंसैनिटी के बारे में बात कर रहे हैं? नहीं, मैं इंसैनिटी के बारे में बात नहीं कर रहा हूं, क्योंकि अगर वो पर्सन ऑफेंस कमिट करने के समय पर इंसेन था तो तब तो हम उसे पनिश ही नहीं कर सकते, डेथ पेनल्टी देने का तो प्रावधान के सवाल ही पैदा नहीं होता कि हम वहां पर उसे डेथ पेनल्टी देंगे या लाइफ इंप्रिजनमेंट देंगे या ऑफेंस बनेगा, ऑफेंस भी नहीं बनेगा। लेकिन यहां पर वो पर्सन इंसेन नहीं है, लेकिन वो मेंटली डिस्टर्ब हो गया सर्टेन सर्कमस्टांसेस की वजह से और उसने वो एक्ट कमिट कर दिया, तो ऐसे पर्सन को हम डेथ पेनल्टी नहीं दे रहे हैं, लेकिन हाँ लाइफ इंप्रिजनमेंट अगर है तो वो दे सकते हैं। इसके अलावा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि कौन कौन से मैटर्स ऐसे हैं जो कि हमारे एक्ट में पर्टिकुलरली मेंशन किए हैं कि इन इन लोगों को डेथ पेनल्टी नहीं दी जाना चाहिए। क्या ऐसी कोई कैटेगरी है जिनमें हम ये देखें कि इस तरह के पर्टिकुलर टाइप के लोगों को डेथ पेनल्टी नहीं देना चाहिए? इस कॉन्टेक्स्ट में हमारे पास एक एक्ट है, जुवेनाइल जस्टिस एक्ट। उसका सेक्शन नंबर 16 ये कहता है कि जो माइनर होते हैं उनको डेथ पेनल्टी नहीं दिया जाना चाहिए। इसके अलावा सेक्शन 416 ऑफ crpc वो भी ये कहता है कि जिस समय पर एग्जीक्यूशन होना है इस डेथ पेनल्टी का, अगर उस समय पर कोई वेमेन है और वो प्रेग्नेंट है तो ऐसे वेमेन की जो डेथ पेनल्टी का जो पनिशमेंट है उसे कम्यूट करके लाइफ इंप्रिजनमेंट में कन्वर्ट कर दिया जाना चाहिए। तो ये कुछ सर्टेन सर्कमस्टांसेस हैं जिसमें कि डेथ पेनल्टी किसी इंडिविजुअल को नहीं दी जा सकती। ओके।